फिल्म पदमावती को लेकर संजलीला भनसाली को गाली देने और भनसाली और दिपीका किसिर काटने पर दस करोड का एनाम रखने वाले हर्याना बीजेपी के चीफ मीडिया को ओर्डिनेटर सूरजपालमू ने अपने पत से इस्तिफा दे दिया है सूरजपालमू के इस्तिफा देनी का कारण वो हर्याना सीम मनोहरलाल खटर से नाराज बताये जा रही है घौर तलब है कि राजपूत कड़नी सैना द्वारा मुखी मंतरी मनोहरला से दिल्ली में मुलाकात ना कर पाने का मामला तूल पकड़ता जा रहा है बंगलवार को सीम से मुलाकात ना हो पाने पर सूरजपालमू ने मनोहरलाल खटर पर हमला बोलते हुए इसे राजपूत बिरादरी का अपमान करार दे दिया था उन्होंने चतावनी दी कि आने वाले दिनों में हर्याना प्रदेश सरकार को इसका खामियाजा भुकतना पड़ेगा उन्होंने संग से मामले में हस्तक्षिप करने के लिए भी कहा गोरतलब है कि कुछ ही दिन पहले एक सभा के दोरान सूरजपाल अमू ने भाशक की सारी मरियादों को लांगते हुए भंसाली को भला बुरा कहा था इसके साथ अमू ने खुले आम खोशना की थी कि जो भी संजिल लिला भंसाले और दिफिका का सरकाट कर लाएगा वो उसे 10 करोड रुपाई का इनाम देंगे और उसके परिवार की देख भाल भी करेंगे सूरजपाल अमू के इस बयान की सभी ने कड़ी आलुशना की थी बीजीपी ने भी इस बयान को गंभीरता से लेते हुए अमू के खलाफ कारेवाई का संगे देते हुए उन्हें कारण बताओ नोटिस जारी क्या था न्यूज एक्सप्रेस की रिपोर्ट